Hello and welcome to foodfied, जहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़। और आज की जो हमारी रेसिपी है वो तो बहुत ही ज़्यादा इजी है बनाने में और एकदम आपको गैस भी जलाने की ज़रूरत नहीं है, नो कुकिंग है और पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाएगी। और आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत है दिखने में। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की रेसिपी। तो इसके लिए हमने लिए हैं कुछ चॉकलेट, जो क्रीम वाले बिस्किट्स आते हैं वो। आप कोई भी बिस्किट ले सकते हैं क्रीम वाले, बट अगर आपको चॉकलेट प्लस वाइट क्रीम चाहिए तो आप वैसे उस टाइप के बिस्किट लें। अदरवाइज़ आप ऑरेंज क्रीम या ग्रीन जो इलायची क्रीम आती है उनके साथ भी आप ये बना सकते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले उन दोनों को अलग करेंगे, लाइक क्रीम निकाल लेंगे उनकी, और जो बिस्किट है उनको हम एक जार में डाल के इसका पाउडर बना लेंगे। तो ये सारी क्रीम मैंने हटा दी है और बिस्किट्स मैं ले लेती हूँ जार में और इसका बना लेंगे हम एक पाउडर। तो इसको हम पीस लेंगे। I know आजकल बहुत से लोग सिर्फ बिस्किट्स की ही रेसिपी शेयर कर रहे हैं क्योंकि यही सबसे आसान अभी मिल रहा है और मीठा तो सबको पसंद आ रहा है खाने में, तो उनको घर बैठे जो वो इजीली बना सकें ऐसी रेसिपीज़ हम लोग शेयर कर रहे हैं आपके साथ। तो ये देखिए पाउडर हमने बना लिया है। अब इस क्रीम को भी हम इस तरीके से मिला लेंगे ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो ये भी तैयार है। अब हम क्या करेंगे, इसमें जो बिस्किट का हमने पाउडर बनाया है इसमें थोड़ा-थोड़ा करके हम दूध डालेंगे और इसका हम एक डो तैयार करेंगे। आपको बहुत ज़्यादा टाइट डो नहीं बनाना है, थोड़ा सॉफ्ट सॉफ्ट सा ही डो बनाना है। अगर आप टाइट बनाओगे तो आपके बिस्किट बने, वो जो लड्डू बना रहे हो वो बनेंगे नहीं। तो सॉफ्ट सा डो बना लें, बट दूध एक साथ नहीं डालें, थोड़ा थोड़ा करके आप डालें ताकि आपको पता रहे कि आपका जो डो है वो ढंग से बन रहा है कि नहीं। एक साथ बहुत सारा डालेंगे तो वो बनेगा नहीं डो और बहुत ज़्यादा लिक्विड ही हो जाए हो जाएगा। तो ये देखिए इस तरीके से आपको थोड़ा थोड़ा करके ही एक डो बनाना है। तो फ्रेंड्स ये रेसिपी ज़रूर शेयर आई मीन ट्राई करें और बहुत ज़्यादा इजी है, कुछ भी आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी आपको गैस भी जलाने की ज़रूरत नहीं है, एकदम मिनटों में तैयार होने वाली रेसिपी है। अब हम जो वाइट वाली क्रीम है उसके छोटे-छोटे राउंड्स बनाएंगे। इस तरीके से आप बॉल बना लें छोटी-छोटी। और ये रेसिपी इतनी इजी है कि बच्चे भी आपके साथ इसको बना सकते हैं। ये देखिए इसका आप छोटा सा हिस्सा लेंगे हम और इस तरीके से हम फैला देंगे इसको और बीच में रखेंगे हमारी वाइट वाली बॉल और इसको हम कवर कर देंगे इस तरीके से। और हथेलियों के बीच में इसको इस तरीके से राउंड राउंड शेप दे देंगे और लड्डू तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा एक लड्डू तैयार है और इसी तरीके से हम ये सारे लड्डू बना लेंगे। तो ये देखिए हमने सारे लड्डू तैयार कर लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, इनको कुछ डेकोरेट करूँगी मैं। तो यहाँ पे मेरे पास है कोकोनट पाउडर, जो डेसिकेटेड कोकोनट होता है वो, और कुछ जो हम कप केक्स को सजाते हैं वो वाले स्प्रिंकल्स हैं मेरे पास। तो इनसे मैं सजा लूँगी। मेरे दस लड्डू तैयार हैं तो पाँच मैं स्प्रिंकल से सजा लूँगी और पाँच ही मैं कोकोनट से सजा लूँगी। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से कोट करने के बाद ये कितने खूबसूरत लग रहे हैं। ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हमारे लड्डू तैयार हो रहे हैं और खाने में तो टेस्टी हैं ही। तो आप झटपट से बना लीजिए इनको और अपनी फैमिली को एकदम से सरप्राइज़ कर दीजिए इन लड्डुओं से। तो फटाफट से बनाने वाली रेसिपी है, एकदम पाँच मिनट में तैयार होने वाली। तो ज़रूर ट्राई करें ये रेसिपी और अपने बच्चों के साथ मिलकर करें ताकि उनको भी अच्छा लगेगा और वो भी आपकी हेल्प करेंगे इसमें, क्योंकि बिस्किट और चॉकलेट तो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद होती है। तो ये देखिए हमारे सारे लड्डू तैयार हैं। तो इन्हें सर्व करने के लिए आप ऐसे भी सर्व कर सकते हो, बट थोड़ा सा इनको मतलब और ज़्यादा अगर आप इम्प्रेसिव बनाना चाहते हो तो इसमें एक एक टूथपिक लगा दीजिए। तो इससे भी ये और ज़्यादा अच्छे लगेंगे। तो ज़रूर ट्राई करें ये रेसिपी और कमेंट सेक्शन में मुझे बताएँ कि आपको ये कैसी लगी, और अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और मेरी रेसिपी को शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching my recipe. Hello and welcome to foodfied, जहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़। और आज की जो हमारी टेस्टी टेस्टी रेसिपी है वो है नारियल के लड्डू। जी हाँ, ये नारियल के लड्डू आपको लाइक मिनटों में बनकर तैयार हो जाएँगे और आपको पता भी नहीं चलेगा, इतना इजी है बनाना। तो इसके लिए हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे लिए हैं हमने ढाई कप और डेसिकेटेड कोकोनट। तो उसको मैं एक मिनट के लिए भून लूँगी। आपको सिर्फ एक मिनट पे लो फ्लेम पे आपको पकाना है इसको। तो ये हम एक मिनट के लिए ऐसे भून लेंगे इसको। आप लगातार चलाते हुए इसे रोस्ट करेंगे, अदरवाइज़ तो वो नीचे जल जाएँगे। तो एक मिनट हो चुका है। अब हम डालेंगे इसमें एक कप कंडेंस्ड मिल्क। ये देखिए, कंडेंस्ड मिल्क तो दिखने में ही इतना यम्मी होता है, तो सोचिए लड्डू कितने यम्मी बने होंगे। तो आप ज़रूर ट्राई करें ये रेसिपी। तो इन सबको हम मिला देंगे और सिर्फ दो से तीन मिनट हमें और पकाना है इसको, ज़्यादा नहीं पकाएं, बस दो से तीन मिनट, बस इतना ही लगेगा पूरा जो कंडेंस्ड मिल्क है और जो कोकोनट है वो मिक्स होने में।
तो ये इस तरीके से हम मिला देंगे इसको एकदम अच्छे से, इसका एक डो तैयार हो जाएगा। ये देखिए डो तैयार होने लग गया है हमारा और कढ़ाई से जब चिपकना बंद कर दे तो बस उतना ही आपको पकाना है इसको। ये देखिए अच्छे से डो तैयार हो रहा है हमारा। तो गैस की फ्लेम को हम कर देंगे बंद और इसमें डालेंगे इलायची पाउडर और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो गैस फ्लेम यहाँ पे बंद हो चुकी है और सिर्फ मैं इलायची पाउडर को इसमें मिक्स कर रही हूँ। तो इसको भी अच्छे से मिला देंगे। ये देखिए हमारा डो कितना सुंदर लग रहा है। इसको हम ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बाउल में और थोड़ा सा हल्का ठंडा होने देंगे ताकि हम जब लड्डू बनाएं तो हमारे हाथ ना जले। तो ये हल्का गर्म है अभी भी, बट एकदम से ठंडा नहीं हुआ है, हल्का गर्म है। और बना लेंगे इसकी इस तरीके से लड्डू। और जो हमारा कोकोनट बचा हुआ है थोड़ा सा उसमें इसको कोट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके का फैला लें प्लेट में और इस तरीके से कोट करते जाएं। तो सिर्फ पाँच मिनट भी आपको नहीं लगेंगे इस रेसिपी को बनाने में और एकदम झटपट आपकी इंस्टेंट nariyal laddu बनकर तैयार हो जाएंगे। तो ज़रूर ट्राई करेंगे रेसिपी और मुझे बताएं आपको कैसी लगी। और अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे लिख कर भेजें और वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो देखिए तैयार है हमारे सारे ही लड्डू बनकर, दिखने में बहुत ही खूबसूरत, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो ज़रूर ट्राई करें ये रेसिपी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching my video.
Hello and welcome to foodfied, जहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी recipes. और आज की हमारी सुपर टेस्टी रेसिपी है besan ke laddu. बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी वाले ये लड्डू बनकर तैयार हुए हैं। आप देख सकते हैं कितने ये दिखने में ही कितने माउथ वाटरिंग एंड टेम्पटिंग लग रहे हैं। बहुत ज़्यादा यम्मी बने थे ये। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें ये रेसिपी और मज़ा उठाएं besan ke laddu का। तो यहाँ पे हमने लिया है actually one and one fourth cup of घी लिया था मैंने, बट ये मैं थोड़ा-थोड़ा करके डाल रही हूँ, एक साथ सारा नहीं डालूंगी, बट इतना घी आपका लग जाएगा। और इसमें हम चार कप बेसन डाल रहे हैं। तो जो कट-, कप या कटोरी मैं बेसन के लिए यूज़ कर रही हूँ वही कटोरी मैं चीनी के लिए यूज़ करूँगी। तो अब क्या करेंगे, बेस-, बेसन में, बेसन को एक्चुअली घी में हमें रोस्ट करना है और तब तक इसको भूनना है जब तक कि ये अच्छे से गोल्डन कलर का हो जाएगा और अच्छी खुशबू आने लग जाएगी इसमें। और थोड़ा सा जब ये अच्छे से भुन जाएगा ना, तब घी अपने आप अलग होने शुरू हो जाएगा तो आपको पता चल जाएगा कि ये ऑलमोस्ट हो चुका है। तो वैसी ही आपको कंसिस्टेंसी देख लेनी है कि घी जब सेपरेट होने लगे तो बेसन जो है वो भुन गया है। तकरीबन थर्टी टू फोर्टी मिनट्स लगेंगे, बट ऑलमोस्ट थर्टी मिनट्स में हो जाता है ये। तो बस ऐसे ही आप इसे चलाते हुए और बीच-बीच में ये गांठें सारी फोड़ते हुए इसे आ, पका लेना है, भून लेना है। और ये देखिए, आप देख सकते हैं इसका एक डो जैसा बन गया है, यानी कि घी इसने छोड़ा है और एक अच्छे से डो जैसी कंसिस्टेंसी इसकी हो गई है। तो ये अच्छे से भुन चुका है। तो बस ऐसे ही हम एक दो मिनट इसको और अच्छे से भून लेंगे ताकि थोड़ा भी कच्चापन हमें नहीं लगे बेसन में। और ऐसा ही आपको तैयार करना है इसे। तो बनाने में ज़्यादा मतलब मुश्किल वाला काम नहीं है, बस थोड़ा सा इसको भूनने में ही थोड़ा टाइम लगता है, अदरवाइज़ काफ़ी मुझे इजी लगी प्रोसेस। और अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा पानी मैं स्प्रिंकल कर दूँगी और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। जब पानी आप डालेंगे तो थोड़ा केयरफुल रहें क्योंकि वो उछलता है और बहुत थोड़ा ही पानी आपको यूज़ करना है। जैसे कि मैंने सिर्फ दो बार ही ऐसे अपनी हाथ में पानी लेके ऐसे छींटे दिए हैं, तो बस उतना ही पानी आप यूज़ करें। और आप देख सकते हैं पानी डालने के बाद ये ऐसे खिला खिला हो गया है। तो बस थोड़ा सा पानी इसको पका लेंगे दो, एक, दो तीन मिनट के लिए। उसके बाद गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो गैस को बंद करने के बाद भी मैंने इसको इसमें चलाते रही हूँ क्योंकि कढ़ाई अभी भी गर्म है, तो इसको ऐसे चलाते रहें थोड़ी देर, फिर इसको ठंडा होने दें। और आप देख सकते हैं ठंडा होने के बाद काफ़ी घी ऐसे बाहर निकल आया है और तो इसका मतलब ये ठंडा हो चुका है और अच्छी कंसिस्टेंसी में घी है, अच्छी मात्रा में घी है इसमें और इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी अच्छी है। आ, इसमें इलायची पाउडर मैंने डाला है। अब हम क्या करेंगे, मैंने इसी कटोरी से बेसन लिया था तो मैं इसी कटोरी से चीनी डाल रही हूँ। पहले मैं दो कटोरी डालूँगी और उसके बाद वन फोर्थ कटोरी और डालूँगी और इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। आ, आप लेडल से या फिर हाथों से मिलाएंगे तो ज़्यादा इजी होता है, तो हाथ का यूज़ करें इसको मिलाने में, तो वो प्रॉपर इक्वली मिल जाएगी और काफ़ी अच्छे से ब्लेंड हो जाएगी बेसन में। तो बस इसको बाहर निकाल लेते हैं लेडल को और अपना हाथ से इसको मिलाएंगे। तो आप ज़रूर ट्राई करें ये रेसिपी, काफ़ी इजी है बनाना और बिल्कुल भी ऐसे टाइम नहीं लगता है। आधा घंटे में आपके लड्डू बनकर तैयार हो जाते हैं और बिल्कुल आपको महसूस ही नहीं होगा कि आप मार्केट से नहीं लाए हो आप। और अब इनफैक्ट घर पे जब बनाते हैं अपन ऐसी चीज़ें तो ज़्यादा अच्छी लगती हैं क्योंकि वो अपन ने खुद मेहनत करके बनाई होती हैं। और ये देखिए मैंने चीनी और डाल दी है इसमें और अच्छे से ये मिक्स हो चुके हैं बेसन और चीनी, तो ऐसा कुछ डो जैसा बन जाएगा और फिर हम इसका बनाएंगे लड्डू।
ये देखिए, काफ़ी अच्छा दिखने में ही काफ़ी अच्छा बेसन का हलवा लग रहा है ये। और बस ऐसा ही आपको बनाना है और इसके लड्डू बना लेंगे हम। आप देख सकते हैं आसानी से लड्डू बन रहे हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से ये बनकर तैयार हो रहे हैं। तो एक बार तो क्या है ये बनने के बाद, क्योंकि यहाँ पे राजस्थान में बहुत ज़्यादा गर्मी है तो ये मेल्ट हो रहे हैं, क्योंकि अभी इसमें गर्मी की वजह से घी मेल्ट हो रहा है। लेकिन थोड़ी देर बाद इनको वापस मैंने शेप में दिया तो ये एकदम राउंड शेप बन गई थी। ये देखिए काफ़ी सुंदर हमारे लड्डू बने हैं और इनको थोड़ा सा मैंने गार्निश कर दिया है बादाम और काजू से। और अभी एकदम डेलिकेट से हैं क्योंकि इसमें घी है और डेलिकेट हैं, अभी ताज़ा ताज़ा बने हैं इसलिए। बाकी बहुत ज़्यादा टेस्टी वाले लड्डू बने हैं तो ज़रूर ट्राई करें इसे, लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching my video. Tata, bye bye.
Hello and welcome to foodfied, जहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़। और आज की हमारी बहुत ही टेस्टी टेस्टी रेसिपी है लड्डू। जी हाँ, bundi ke laddu हमने यहाँ पे बनाए हैं। आप देख सकते हैं कितने कलरफुल लड्डू हमने बनाए हैं यहाँ पे। और ये बनाना बहुत ही आसान है, बिल्कुल ऐसे समझ लो कि सिर्फ 10 से 15 मिनट का काम है। तो आप ज़रूर ट्राई करेंगे रेसिपी। तो ऐसे ही आप लड्डू बना लें। ये देखिए, तो चलिए इसको शुरू करते हैं बनाना। तो सबसे पहले हम बनाएंगे चाशनी। तो चाशनी के लिए हमने लिए हैं यहाँ पे 2 कप चीनी और इसको हम डाल लेंगे एक सॉस पैन में। इसके साथ ही हम डालेंगे 1 कप पानी। तो इसको भी हम डाल देते हैं और फिर इसको रख देंगे गैस पे चाशनी बनने के लिए। तो ये हमने डाल दिया 1 कप पानी इसमें और अब हम इसकी चाशनी बना लेंगे। तो इसे बीच-बीच में हम स्टर करेंगे, क्योंकि अगर स्टर नहीं करोगे तो आपकी चाशनी जो है वो तले में कैरमलाइज शुरू कर देगी और कैरमलाइज हो जाएगी वो। तो इसको बीच-बीच में यूँ चलाते रहें और चाशनी बना लें फटाफट से। तो चाशनी हम बनाएंगे, इसमें थोड़ी सी गाढ़ी होगी और हम डाल देंगे इसमें आधा चम्मच इलायची पाउडर और इसको भी मिला देंगे। तो चाशनी बनाने के लिए आप क्या मतलब आपको आइडिया कैसे होगा कि चाशनी बनी है कि नहीं, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, थोड़ा सा अपनी उंगलियों पे ऐसे लगा के देखेंगे तो वो थोड़ी चिपचिपी और गाढ़ी होना लगेगी अपनी उंगलियों पे। जब वो थोड़ी सी ऐसे ठंडी होगी तो उसका मतलब है कि हमारी जो चाशनी है वो परफेक्ट है। तो ये देखिए इस तरीके से वो गाढ़ी होना शुरू करेगी और एक बॉल जैसा बनने शुरू करेगी अपने उंगलियों पे, तो मतलब चाशनी जो है वो रेडी है। तो जब सूखने लगे उंगलियों पे तो आप समझ जाना और गैस को बंद कर देंगे और इसे साइड में रख देंगे। तो ये देखिए हमारी चाशनी बन गई है, इसको साइड में रख देंगे हम और फिर हम बनाएंगे बूंदी।
तो बूंदी के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे लेंगे दो कप बेसन। तो बेसन आप ऐसे नाप के ले लें और दो कप बेसन में हम डालेंगे तीन चम्मच तेल और एक चौथाई चम्मच हम डालेंगे बेकिंग सोडा। तो ये लीजिए, ऐसे नाप के हम तीन चम्मच इसमें तेल डाल देंगे और तेल डालने के बाद इसे थोड़ा सा हम मिला देंगे और फिर हम डालेंगे इसमें एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो कोई बात नहीं, आप बिना बेकिंग सोडा भी इसे बना सकते हो। और इस तरीके से मिला देंगे इसको। अब हम बनाएंगे इसका एक पतला बैटर। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। तो एक साथ पानी ना डालें और बहुत गाढ़ा आपको बैटर नहीं बनाना है, आपको पतला बैटर बनाना है इसका। तो इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। ये देखिए हमारे बैटर अभी भी आपको लग रहा है कि आपको अगर गाढ़ा है तो और मिला लीजिए पानी और इसको फिर मिक्स कर लीजिए। तो ये परफेक्ट हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको हम दो कटोरियों में ले लेंगे थोड़ा-थोड़ा, क्योंकि हमें कलर्ड बूंदी भी बनानी है। तो कलर्ड बूंदी के लिए हम थोड़ा-थोड़ा सा बैटर इसमें से निकाल लेंगे दो कटोरियों में और फिर उसमें हम मिलाएंगे कलर। तो ये लीजिए, हमने तीन-तीन चम्मच इसकी निकाल ली है। तो ये तीन चम्मच मैं इसमें भी ले लूँगी और इसमें डालेंगे हम एक में रेड कलर और एक में ग्रीन फूड कलर हम डाल देंगे। तो ये रेड एंड ग्रीन कलर है मेरे पास। तो अगर आपके पास ऑरेंज है तो ऑरेंज डाल दें, रेड है तो रेड डाल दें। तो ये तो भाई आपके ऊपर है, आप कैसा कलर बनाना चाह रहे हैं। बाकी होता तो रेड एंड येलो ग्रीन ही है। तो ये मिला लिया हमने ग्रीन कलर भी और रेड भी बना लेंगे ऐसे ही। तो ये लीजिए रेड भी तैयार है हमारा। दिखने में थोड़ा ऑरेंज हो गया है बट ये रेड कलर था। तो अब हम इसकी बूंदी बनाएंगे। तो यहाँ पे हमने तेल गरम कर लिया है और हम ले लेंगे ऐसा एक लैडल जिसमें छेद होते हैं और इस पर हम थोड़ा-थोड़ा करके बैटर डालेंगे इस तरीके से और इसको चारों तरफ ऐसे हिला देंगे। तो आपको हिलाना है, अगर आप बीच में एक जगह रखोगे तो एक जगह ही पूरा बैटर गिर जाएगा और आपकी बूंदी नहीं बन पाएंगी। ये देखिए कितनी राउंड राउंड बूंदी हमारी बनी है। तो तेल एकदम गर्म था और एकदम गर्म तेल में आप डालेंगे और एकदम जैसे थर्टी सेकेंड के हिसाब से ये बन जाएंगी। तो ज़्यादा ना पकाएं वरना बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएंगी ये। तो बस अब इन्हें हम निकाल लेंगे और ऐसे ही हम सारी बूंदी बनाएंगे। तो ये देखिए तैयार है हमारी बूंदी। तो इन्हें हम निकालते जाएंगे। ये देखिए कितनी राउंड एंड परफेक्ट बूंदी हमारी बनकर तैयार है।
कुछ चीज़ें दिखने में बहुत ट्रिकी, बहुत ज़्यादा हमें हार्ड लगती हैं, बट अगर हम ट्राई करें तो हो सकता है हम घर पे ही उसे बना लें। तो अब आप क्या करेंगे कि जब भी आप दोबारा बूंदी बनाएं तो जो अपना लैडल है उसके पीछे इसके वाइप कर लें, या तो टिश्यू पेपर से या फिर कोई भी कॉटन क्लॉथ से, ताकि दोबारा अच्छे से परफेक्ट बूंदी बने। अगर आप पूछेंगे नहीं उसको तो फिर वो ढंग से नहीं बना पाएगा, तो पोंछ के ही फिर बनाएं। ये देखिए, ये सेकेंड राउंड में भी हमारी उतनी ही परफेक्ट बूंदीज बनी है, तो इन्हें भी हम फटाफट से निकाल लेंगे। तो एकदम जैसे ही डालें और फटाफट से हम निकालेंगे, अदरवाइज़ वो या तो जल जाएंगी या ज़्यादा ही क्रिस्पी हो जाएंगी। तो फटाफट से निकाल लें उनको। अब हम बनाएंगे ग्रीन कलर की बूंदी। तो ऐसे ही ग्रीन कलर भी हम ऐसे ही डाल देंगे और बना लेंगे हमारी बूंदी। एंड I am sorry, मैं भूल गई थी, पीछे कैमरा लगा है तो मेरा हाथ में हटाना भूल गई। और ये देखिए, ऐसे ही हमारी बूंदी जो है ग्रीन वाली भी बनकर तैयार हैं, तो इनको भी हम निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये ज़रूर आप ट्राई करें और बिल्कुल भी झिझक ना लाएं कुछ भी ट्राई करने में, क्योंकि एक बार बिगड़ता है बट बाद में सही भी हो जाएगा। तो अब हम बना लेंगे ऐसे ही ऑरेंज कलर की। तो ये हमारे ऑरेंज कलर की बूंदी भी तैयार है, ये देखिए। तो इनको भी हम निकाल लेंगे। और ये देखिए, हमारे तीनों ही कलर की बूंदी तैयार हैं। तो अब क्या करेंगे, इनको डालेंगे हम चाशनी में। तो चाशनी भी हमारी गरम है और बूंदी भी गरम-गरम है। एकदम ज़्यादा गरम चाशनी ना रखें, सिर्फ ऐसे हम हाथ लगा सकें वैसी चाशनी है। और बूंदी जो है वो गरम है, तो उनको हम डाल देंगे चाशनी में और फिर इसको चार पाँच मिनट के लिए ऐसे रखेंगे चाशनी में और उसके बाद हम इन्हें निकाल लेंगे बाहर। तो ये देखिए, इन्होंने शुरू कर दिया है सोक करना, अच्छे से ये सोक हो चुकी हैं चाशनी में। तो इनको अब हम निकाल लेंगे। ये देखिए, बहुत ही सुंदर और बहुत ही एकदम मीठी मीठी बूंदी हमारी बनकर तैयार हैं। ये देखिए कितनी कलरफुल लग रही है ना, परफेक्ट। तो ऐसे ही हम सारी बूंदी बना लेंगे। ये देखिए जो है वो बना ली हैं। अब क्या करेंगे, अगर आपके पास आ, कुछ जैसे वो फ्लेवर्स डालते हैं जब लड्डू बनाते हैं, वैसे आपके पास हैं अगर, तो आप वो डाल सकते हैं कुछ भी एडिशनल।
बट मेरे पास अभी नहीं अवेलेबल था तो मैंने सिर्फ सिंपल वाले लड्डू ही बना लिए। तो ऐसे ही प्रेस करते जाएंगे और बनाते जाएंगे। बट ये ध्यान में रखें, जब आप लड्डू बना रहे हैं तो आपकी जो बूंदी है वो थोड़ी गर्म होनी चाहिए, ठंडी होने के बाद लड्डू परफेक्ट नहीं बन पाएगा। ये देखिए हमारा लड्डू जो है वो तैयार है। तो आप ज़रूर ट्राई करें ऐसे ही बनाना और गरम-गरम बूंदी से ही बनाएं ताकि अच्छे से लड्डू बन पाए। और बताएं मुझे आपके लड्डू कैसे बने। और अगर मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये देखिए हमारा लड्डू एकदम perfect. Thank you for watching my video.